20 अप्रैल 2023 आज सूर्य ग्रहण भारत में कितने बजे होगा? सूतक काल का सही समय, गर्भवती महिलाएं जरूर करें ये काम। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि वर्ष 2023 का जो पहला सूर्य ग्रहण है इसके बारे में पूरी जानकारी। दोस्तों, ग्रहण का वैज्ञानिक और धार्मिक दृष्टि से प्रकृति तथा मानव समुदाय पर गहरा प्रभाव पड़ता है। यही वजह कि हर साल घटित होने वाले सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण को लेकर मनुष्य में उत्सुकता बनी रहती है। ग्रहण जैसे खगोलीय घटनाओं के अपने वैज्ञानिक आधार होने के साथ साथ इनका अपना ज्योतिषी महत्व भी होता है। वर्ष 2023 में जो पहला सूर्य ग्रहण है वो कल 20 अप्रैल 2023 दिन गुरुवार को लगेगा। ये साल 2023 का पहला खग्रास सूर्य ग्रहण है जो भारतीय समय अनुसार 20 अप्रैल को सुबह प्रातः सात बजकर पाँच मिनट से प्रारंभ होगा और दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। यह ग्रहण एशिया के जैसे कि चीन, जापान, मलेशिया, सिंगापुर और अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के कुछ हिस्सों में, साथ ही दक्षिण अफ्रीका के कुछ हिस्सों में, यानी कई देशों में इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। ये सूर्य ग्रहण मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में लगेगा, इसलिए मेष और अश्विनी नक्षत्र से संबंधित व्यक्तियों के जीवन में इसका प्रभाव पड़ेगा और इन लोगों से संबंधित इन जातकों को विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, इन्हें सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। तो दोस्तों, वर्ष 2023 का जो पहला सूर्यग्रहण लगने जा रहा है, ये भारतीय समय अनुसार इसका सूतक काल 19 अप्रैल को शाम सात बजकर चार मिनट से प्रारंभ हो जाएगा और सूतक काल समाप्त होगा 20 अप्रैल को, जब सूर्य ग्रहण समाप्त होगा दोपहर बारह बज के उनतीस मिनट पे। हालांकि यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन खासकर गर्भवती महिलाओं को बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। गर्भवती महिलाओं को इसमें बाहर नहीं निकलना चाहिए। ग्रहण कहीं पर भी पड़े इसका प्रभाव समूचे जीव जंतु पर पड़ता है। जो भी ब्रह्मांड में जीव जंतु रहते हैं सभी पर पड़ता है, इसलिए इसके नियमों का पालन सभी को करना चाहिए। खासकर गर्भवती महिलाओं को चाकू, सुई, कैंची और धारदार वाली वस्तुओं बिल्कुल भी नहीं छूनी चाहिए। और साथ ही आप इसमें मंत्रों का जाप कर सकते हैं ग्रहण के समय में, जैसे कि गायत्री मंत्र है, ओम नमः शिवाय है, श्रीमद् भागवत पुराण जैसे पुस्तकें पढ़ सकती हैं, गीता का पाठ कर सकती हैं और जय श्री कृष्ण मंत्र का जाप कर सकती हैं। और ग्रहण समाप्त होने के बाद गर्भवती महिलाएं क्या करें, उन्हें पूरे घर को यानी कि साफ सफाई करके गंगा जल से छिड़काव करें, नहा धोकर आप दान जरूर करें। दान करने का विशेष महत्व है। अनाज का दान कर सकती है, अन्न का दान कर सकती हैं, गुड़ तिल का दान कर सकती हैं, वस्त्र का दान कर सकती हैं। तो गर्भवती महिलाएं यानी कि ये काम जरूर करें और आप मंदिर के कपाट बंद कर दें और खासकर पूजा पाठ ना करें ग्रहण के समय में। और ग्रहण के समय में आप ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि धार्मिक पुस्तकों का पाठ करें और आप ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि मंत्र ओम सूर्य देवाय नमः इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों सूर्य ग्रहण से संबंधित संपूर्ण जानकारी।
दोस्तों, जो कल 20 अप्रैल 2023 को लगने जा रहा है सूर्यग्रहण, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों, पूर्ण विश्वास है कि आपको ये वीडियो काफ़ी बहुत ही पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को इसे शेयर कर दीजिएगा और आप हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। जय सूर्यदेव।